परिचय नमस्कार दोस्तों क्या आपने कभी रात में आकाश को देखा है? रात में यह चमचमाते तारों और चंद्रमा से भरा होता है ये चांद और तारे कहा रहते हैं? हाई ये पता करते हैं आउ सीखें ब्रह्मांड के विभिन भागों के बारे में जानना तारों, ग्रहों और चांद का वरणन करना हमारा ब्रह्मांड दोस्तों हम आस्मान में जो कुछ देखते हैं वह सब ब्रह्मांड का एक हिस्सा मात्र है ब्रह्मांड में कई तारे ग्रह और उपग्रह हैं वे सब बहुत छोटे दिखाई देते हैं यद्यपी वे हमसे बहुत दूर हैं लेकिन वे सभी आकार में बहुत बड़े हैं क्या आप जानते हैं कि प्रित्वी भी ब्रह्मांड का एक हिस्सा है? सूरज आस्मान में बहुत से तारे हैं क्या आप जानते हैं कि हमारा सूरज भी एक तारा है? बहुत सी गर्म गैसों के एक साथ जलने के कारण सूरज एक बड़े आग के गुले जैसा दिखता है सूरज हमें उर्जा और प्रकाश देता है जो धर्ती पर हमारे जीवित रहने के लिए जरूरी है पौधों की वृद्धी और जीवन के लिए भी सूरज का प्रकाश और उर्जा जरूरी है यह सार्व भौमिक तथ्य है कि सूरज हमेशा पूरब में उगता है और पश्टिम में अस्त होता है तारे दोस्तों हम जानते हैं कि आस्मान में धेर सारे तारे है कुछ तारे चमकते हैं और कुछ नहीं चमकते आप देख सकते हैं कि कुछ तारे अकेले होते हैं और कुछ समूह या जुंड में होते हैं जो आपस में विभिन प्रकार का आकार और आकृती बनाते हैं देखो, इसे सब्तुरिशी कहते हैं। इस चमकीले तारे को दुरुवदारा कहते हैं। यह हमेशा एक ही स्थान पर दिखाई देता है। ग्रह तारों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के बाद हम अपने अगले विशय ग्रहों की तरफ बढ़ेंगे। कुछ समय पहले तक प्लूटो को हमारे सौर मंडल का नौवा ग्रह माना जाता था। लेकिन आधुनिक शोधों के अनुसार अब इसे नौवा ग्रह नहीं माना जाता। अब हमारे सौर मंडल में सिर्फ आठ ग्रह हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। बुद्ध यानी मर्किरी। शुक्र यानी वीनस। पृत्वी यानी अर्थ। मंगल यानी मार्स। विहस्पती यानी जुपिटर। शनी यानी साटर्न। अरुण यानी युरैनस। और वरुण यानी नेप्चिून। क्या आप जानते हैं कि केवल पृत्वी पर ही जीवन संभव है क्योंकि सिर्फ यहीं पर जल और ऑक्सीजन उपलब्ध है। दूसरे ग्रहों पर जल और ऑक्सीजन होने का कोई सुराग नहीं मिला है। इसके अलावा दूसरे ग्रहों पर उपस्थित उच्चतापमान भी जीवन के अनुकूल नहीं है। चंद्रमा पृत्वी का एक मात्र प्राकृतिक उपग्रह है। यह प्रित्वी के चारों तरफ अपनी कक्षा में घुटाए। होगा कि किसी दिन चंद्रमा पूरा गोल दिखाई देता है। इस दिन को पूर्णिमा कहते हैं जबकि कभी-कभी हमें आकाश में चंद्रमा दिखाई ही नहीं देता। इस दिन को अमावस्या कहते हैं। हमने क्या चर्चा की? ब्रहमांड में सभी तारे, ग्रह, उपग्रह और सभी सजीव एवं निर्जीव शामिल हैं सूर्य एक तारा है सूर्य का प्रकाश और उश्मा सभी जीवों और वनस्पतियों के लिए आवर्शक है आकाश में तारे या तो अकेले या समूह में दिखते हैं हमारे सूर्य मंडल में आठ ग्रह हैं इनके नाम बुद्ध, शुक्र, प्रित्वी, मंगल, ब्रियस्पती, शनी, अरुण और वरुण हैं चंद्रमा को रात में आकाश में देखा जा सकता है चंद्रमा हर रात को अपना आकार बदलता प्रतीत होता है